हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे ट्रेडिंग लर्निंग के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसा कमाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको कैंडल स्टिक पैटर्न और चार्ट पैटर्न के बारे में सीखना होगा, क्योंकि दोस्तों जब तक आप कैंडल स्टिक पैटर्न के बारे में नहीं सीखोगे तब तक आप ऑप्शन ट्रेडिंग से एक भी रुपया नहीं कमा पाओगे। क्योंकि दोस्तों ऑप्शन ट्रेडिंग में जो लोग आप लोग चार्ट देखते हो तो उस चार्ट में जो कैंडल बनता है तो आपको यही पता नहीं रहता कि कौन सा कैंडल बना है, इस कैंडल का क्या नाम है, इस कैंडल को के बनने के बाद मार्केट ऊपर जाता है या फिर नीचे जाता है, ये बेरिश कैंडल है या फिर बुलिश कैंडल है, मारू बाजू है, हैमर है, क्या है, कुछ आपको मालूम नहीं रहता है। बट बस आप देखते हो कि ग्रीन कैंडल बन रहा है तो आप लोग कॉल ऑप्शन ले लेते हो और वहीं से मार्केट नीचे आ जाता है, फिर आपको लॉस हो जाता है। तो ऐसा आपको नहीं करना है। अगर आपको ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसा कमाना है तो सबसे पहले आपको कैंडल स्टिक को सीखना होगा। दोस्तों आप लोग अगर से मेरा डेली वीडियो देखते होंगे तो आपको पता है कि आजकल मैं चार वीडियो से कैंडल स्टिक पैटर्न को सिखा रहा हूँ। तो अगर आप लोग को कैंडल स्टिक पैटर्न सीखना है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। दोस्तों मैंने इसके पहले कैंडल स्टिक का चार वीडियो पहले ही अपलोड कर दिया है, जिसमें मैंने आप लोग को बताया कि top five bearish candle stick pattern, top five bullish candle stick pattern. इसके अलावा मैंने ये भी बताया कि हैमर कब बनता है मार्केट तो कैसे काम करता है, बेरिश मारू बाजू बनता है तो कैसे काम करता है, बुलिश मारू बाजू बनता है तो मार्केट कैसे काम करता है। तो आप में से बहुत सारे दोस्त ऐसे कमेंट कर रहे थे कि पंकज भाई आप बुलिश इनगल्फिंग कैंडल के ऊपर वीडियो बनाओ, क्योंकि दोस्तों बुलिश इनगल्फिंग कैंडल जो होता है वो मार्केट में डाउन ट्रेंड के दौरान बनता है और अप ट्रेंड तक जाता है और उसमें आपको 100 से 200 पॉइंट इजीली मिल जाता है। तो इसलिए बहुत सारे दोस्त लोग कमेंट कर रहे थे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको bullish engulfing candle stick pattern के बारे में ही बताने वाला हूं। अगर आप लोग ध्यान से वीडियो को रुक कर सही से समझ कर देखते हो तो आपको यकीनन बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं एक इमेज के ऊपर चलूंगा और वहां पर मैं आपको दिखाऊंगा कि बुलिश इनगल्फिंग कैंडल स्टिक कैसा होता है, देखने में कैसा होता है, और ये फिर दिखाऊंगा कि कैसे काम करता है। एक इमेज और दिखाऊंगा, वो चार्ट रहेगा, तो चार्ट के ऊपर लेकर चलूंगा, फिर दिखाऊंगा कि ये कैसे काम करता है, कब आपको कंफर्मेशन मिलता है, कब आपको बाई करना है, कब आपको सेल करना है, तो सब कुछ डीप में बताने वाला हूँ। तो चलिए इमेज के ऊपर चलते हैं। तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूँ इमेज के ऊपर और यहाँ पर ये जो आपको कैंडल स्टिक्स दिखाई दे रहे हैं ये बुलिश इनगल्फिंग के कैंडल स्टिक पैटर्न है। दोस्तों अब bullish engulfing candle stick pattern को आपको कैसे पहचानना है मार्केट में कि ये bullish engulfing candle stick pattern है, तो इसको आज मैं आपको एकदम डीप में बताऊंगा। इसका एक एक जो पॉइंट है वो मैं आपको बताऊंगा, जिससे आपको सब कुछ हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। ठीक है, हंड्रेड परसेंट आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि बुलिश इनगल्फिंग देखने में कैसा रहता है। ठीक है, तो इसका नाम है बुलिश इनगल्फिंग। तो ये क्या करेगा, मार्केट में बुलिश का काम करेगा, यानी कि मार्केट को सीधे ऊपर लेकर जाने का काम करेगा। ठीक है, दोस्तों Bullish Engulfing में जो पहला कैंडल होता है वो रेड होता है और दूसरा जो बनता है वो ग्रीन होता है, ठीक है। तो Bullish Engulfing में अभी भी हम कैसे पहचानेंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे पहले रेड बनते हैं फिर ग्रीन बनते हैं, ठीक है। तो ये जो इसके पहले वाला रेड रहेगा, ठीक है, इसके पहले वाला जो रेड रहेगा ये पूरी तरह से इस ग्रीन कैंडल से ढक जाएगा, ठीक है, यानी कि ये इसमें इनगल्फ हो जाएगा। यानी कि अगर से इधर कोई व्यक्ति खड़ा रहेगा तो इधर से ये इस पार देखेगा तो ये वाला रेड कैंडल उसको नहीं दिखाई देगा, यानी कि ये ग्रीन कैंडल जो है ये पूरी तरह से इस रेड कैंडल को ढक लिया है, ठीक है, यानी कि इनगल्फ कर लिया है। कभी-कभी दोस्तों इस रेड कैंडल के ऊपर ऐसे शैडो निकला रहता है, ठीक है, ऐसे शैडो निकला रहता है। तो इसके बाद जो ये ग्रीन कैंडल होगा ना, तो इस पूरे के पूरे शैडो को भी ये ग्रीन कैंडल ढक लेता है, तो उसे कहते हैं Bullish Engulfing Candlestick, ठीक है। तो इसमें तो अभी शैडो शैडो यहाँ पर नहीं निकला है, मैं ऐसे ऐसे निकाल दे रहा हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर शैडो निकल गया है, मोमबत्ती की आकार का होता है ये कैंडल, ठीक है। तो मान लो अभी हटा दिया इसको, तो ये जो रेड कैंडल है पूरी तरह से इसका बॉडी और इसका शैडो इस ग्रीन कैंडल से ढक जाता है, यानी कि इनगल्फ हो जाता है। और इधर कोई खड़ा रहेगा तो ये वाला कैंडल उसको नहीं दिखना चाहिए। तो समझ लो जब इस कैंडल को ये ग्रीन वाला कैंडल अचानक से बने और ढक ले इसको, तब मार्केट यहाँ से ऊपर जाने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है। लेकिन दोस्तों इसके भी कुछ कंडीशन है, कब ये Bullish Engulfing काम करता है कब नहीं करता है, ठीक है, इसको समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों Bullish Engulfing Candlestick तभी काम करता है जब मार्केट का सेंटीमेंट बहुत देर से डाउन ट्रेंड में आ रहा हो। जब मार्केट बहुत देर से डाउन ट्रेंड में आ रहा हो तभी ये Bullish Engulfing काम करता है, ठीक है। जैसे मान लो आप निफ्टी में ट्रेडिंग कर रहे हो तो कम से कम सात से आठ कैंडल, ठीक है, सात से आठ कैंडल ऐसे रेड बनने चाहिए। और अगर आप लोग बैंक निफ्टी में कर रहे हो तो नौ से आठ कैंडल, यानी कि नौ कैंडल भी हो सकता है, छः कैंडल, सात कैंडल, आठ कैंडल, तो नौ कैंडल तक जा सकता है ये। तो नौ कैंडल तक जाते जाते ये ऐसा अगर से बनाएगा तो जान लो बहुत ही तेजी से ये काम करेगा। और यहाँ पर अगर से सपोर्ट होगा तब तो ये भाई बहुत ही तेजी से काम करेगा। लेकिन मान लो अब ये काम करेगा, ठीक है, तो यहाँ पर आपको बाइंग कब करना है, इतना तो समझ गए कि मार्केट अगर से डाउन ट्रेंड में आ रहा है, इसके बाद Bullish Engulfing Candlestick बनेगा, तब यहाँ से मार्केट ऊपर जाता है, ठीक है। लेकिन जरूरी नहीं है कि ऊपर जाता है, ठीक है, क्योंकि आपको कंफर्मेशन मिलेगा तभी तो आप बाई करोगे, जब तक कंफर्मेशन नहीं मिलेगा तब तक आप बाई नहीं करोगे। तो दोस्तों ये तो है अभी इमेज, इसके आगे एक चार्ट का इमेज है तो उस पर भी आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसको देख लीजिए दोस्तों, ये जो Bullish Engulfing Candlestick है यहाँ से ये पहले डाउन ट्रेंड में आ रहा था, ठीक है, यहाँ से ये डाउन ट्रेंड में आ रहा था और डाउन ट्रेंड में आते ही यहाँ पर अभी तक क्या था, यहाँ से यहाँ तक सेलर लोग का दबाव था, सेलर लोग मार्केट को खींचकर नीचे ला रहे थे और यहाँ पर एक बॉटम है, क्योंकि एकदम नीचे जब मार्केट आ जाता है तो कोई यहाँ पर सपोर्ट होता है और ये सपोर्ट यानी कि बॉटम पर ही काम करता है। तो जब यहाँ से सेलर लोग मार्केट को खींचकर नीचे ला रहे थे तो यहाँ पर एक बैग बायर्स का हावी हो गए, ठीक है, यहाँ पर यानी कि बायर्स लोग हावी हो गए और यहाँ पर अचानक यहाँ पर ट्रेड पर ट्रेड करने लगे। तो यहाँ से यह मार्केट अचानक सडनली, ठीक है, सडनली बहुत ही ऊपर निकल गया और यहाँ से जब ये ऊपर निकला तो ये ग्रीन जो रेड कैंडल है इसको पूरी तरह से इसमें इनगल्फ कर लिया, यानी कि ये जो ग्रीन कैंडल है इस रेड कैंडल को पूरी तरह से ढक लिया। अब ढकने के बाद, ठीक है, अब तो आपको यहाँ पता चल गया कि ये Bullish Engulfing Candlestick बन चुका है, ठीक है, ये तो पता चल गया कि ये Bullish Engulfing Candlestick बन चुका है, लेकिन आपको बाई कहाँ पर करना है? बाई आपको इस इसके बाद वाले, यानी कि इसके बाद वाला कौन सा कैंडल है, ये वाला, तो इस कैंडल के ऊपर आपको बाई करना है, ठीक है, यानी कि ये कैंडल यहाँ पर है तो इसके सीधे में जब ये कैंडल इस ये ग्रीन कैंडल दूसरा वाला इस लाइन को ब्रेक करेगा तभी यहाँ पर आपका बाइंग होगा, ठीक है। तो आपका बाइंग रेंज कौन सा हो गया, ये वाला जो रेंज है, ठीक है, ये वाला जो रेंज है ये आपका बाइंग पोजीशन हो यहाँ पर होगा। और यहाँ से बाइंग करने के बाद में मार्केट धीरे धीरे यहाँ से ऊपर की तरफ निकल जाता है। तो ये इतना तो आपको समझ में आ गया होगा कि मार्केट जब नीचे आता रहेगा तो इस प्रकार का कैंडल बनाएगा, यानी कि यहाँ पर कंफर्मेशन मिलेगा तभी आपको बाइंग करना है। अब दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड में आ रहा होता है, ठीक है, डाउन ट्रेंड में आता है, बुलिश इनगल्फिंग भी बना लेता है, लेकिन इसके बाद वाला जो कैंडल रहता है वो रेड हो जाता है, ठीक है। तो रेड हो गया उससे कोई दिक्कत नहीं है, फिर मान लो रेड हो गया, लेकिन रेड होने के बाद अगर से इस ग्रीन वाले को ब्रेक नहीं कर रहा है, ठीक है, जैसे ये ग्रीन कैंडल बनाया है, यहाँ पर Bullish Engulfing बन गया है, ठीक है, तो ये जो ग्रीन कैंडल है इसको ब्रेक करके मार्केट क्या है ऊपर नहीं जा रहा है, ठीक है, और ना ही इससे नीचे आ रहा है, ठीक है। तो आपको दो तीन कैंडल और वेट करना है। जब से ये वाला कैंडल जो जब से अगला कैंडल इस वाले रेड को ब्रेक नहीं करेगा तब से आपको ट्रेड नहीं करना है। मान लो यहाँ पर रेड बना, यहाँ पर रेड बना, यहाँ पर रेड बना, यहाँ पर ग्रीन बना, लेकिन फिर भी आपको बाई नहीं करना है। जब से आपको ये वाला जो लाइन है यहाँ का, जब से यहाँ से ऊपर नहीं निकलेगा तब से आपको बाइंग नहीं करना है। और जैसे ही इस रेड कैंडल को यहाँ से ब्रेक किया तो मार्केट बहुत ही तेजी से ऊपर की तरफ में जाता है, ठीक है। तो इतना समझ लिया। तो चलिए एक चार्ट है उस पर आपको समझाते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक और इमेज लगा दिया हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ से देखो ये मार्केट जो है ये डाउन ट्रेंड में नीचे आ रहा है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि डाउन ट्रेंड में आ रहा है तो पूरा का पूरा यहाँ पर रेड कैंडल होगा, ठीक है। एक आध दो इसमें ग्रीन कैंडल भी हो सकते हैं, ठीक है, ग्रीन कैंडल भी होता है, क्योंकि मार्केट जो है वो अचानक से पूरे के पूरे नीचे नहीं आता है। यहाँ पर green candle, green candle, red green, red green करके ऐसे बनाते बनाते आता है, ठीक है। यानी कि यहाँ से मार्केट बहुत देर से नीचे आ रहा हो और यहीं पर एक सपोर्ट रेंज हो, यानी कि बॉटम हो, और इसके बाद ऐसा कैंडल बनाता है, ठीक है। देखो यहाँ पर ये बुलिश इनगल्फिंग है, मैं यहाँ पर बना दे रहा हूँ, यहाँ पर ये बुलिश इनगल्फिंग है। अब कैसे पता बुलिश इनगल्फिंग? ये जो ग्रीन कैंडल है, ये वाला ग्रीन कैंडल जो है इस रेड को पूरी तरह से ढक लिया है, ठीक है। इसके पहले वाला जो मैं आपको इमेज दिखाया था तो उसमें इसमें क्या था, ये शैडो नहीं था। जैसे ये रेड रेड निकला है ना, तो ये पूंछ की तरफ जो निकला है एकदम डंडे की तरह, तो इसको ही बोलते हैं शैडो और कहीं कहीं बोलते हैं इसको बिक्स, ठीक है। तो ये उसमें नहीं था लेकिन इसमें है, ठीक है। तो इसका देखो ये जो शैडो है, ये जो शैडो है, शैडो और इसका बॉडी, ठीक है। ये रेड वाला जो होता है पूरा का पूरा ये बॉडी होता है, जो ऊपर विक्स निकला होता है, शैडो निकला होता है, उसे शैडो और विक्स बोलते हैं। और बाकी जितना ये रेड रेड है इसको बोलते हैं क्या, बॉडी, ठीक है। तो इसका जो ये वाला ग्रीन कैंडल है, इस रेड कैंडल के बॉडी और शैडो दोनों को ढक लेगा, यानी कि दोनों को इनगल्फ कर लेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो ग्रीन कैंडल है इस रेड वाले कैंडल को पूरी तरह से ढक लिया है, ठीक है। और ढकने के बाद यहाँ पर देखो ये रेड कैंडल बनाया है। मैं इसके पीछे बनाया था कि जरूरी नहीं है कि यहाँ पर ग्रीन कैंडल ही होगा। देखो यहाँ पर रेड बनाया है लेकिन यहाँ पर बाइंग नहीं होगा आपका, ठीक है। फिर से ये ग्रीन बनाया है फिर भी बाइंग नहीं होगा आपका। कब बाइंग होगा, मैंने आपको बताया था कि ये इसके पीछे वाला जो रेड कैंडल होता है, ठीक है, जैसे ये वाला है तो इसके यहाँ तक तो यही कैंडल था, ठीक है। जब इस कैंडल को ब्रेक करके मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है, तो ये जो कैंडल है दोनों, ठीक है, जो छोटे छोटे बने, एक रेड एक ग्रीन, तो ये दोनों कैंडल आपको कंफर्मेशन नहीं दे रहे थे, ये आपको अभी उलझा कर रखे थे। तो इस रेड कैंडल से यहाँ पर आपको एक ट्रेंड लाइन मार देना है। अगर से विक्स निकला रहेगा तो उस विक्स के ऊपर से निकलेगा तभी बाई करना है। तो यहाँ पर देखो जो ये ट्रेंड लाइन की तरह मैं मार दिया हूँ, इसके ऊपर मार्केट निकलेगा, यानी कि यहाँ पर आएगा तब आपको बाइंग करना है, ठीक है। तो ये वाला जो रेंज है आपका ये बाइंग रेंज है, ठीक है। ये वाला जो रेंज है आपका ये बाइंग रेंज है। और यहाँ से मार्केट क्या करता है कि अगर से ये आपको कंफर्मेशन मिला यहाँ पर बाई किए तो यहाँ से तुरंत मार्केट बहुत ही तेज़ी से ऊपर की तरफ निकल जाता है। तो इस तरह से अगर आप लोग ट्रेडिंग करोगे तो आपका ट्रेडिंग में जल्दी लॉस नहीं होगा, ठीक है। तो इस तरह से बुलिश इनगल्फिंग कैंडल स्टिक काम करता है।
एक बार ध्यान से समझ लीजिए, अगर से निफ्टी हो या फिर बैंक निफ्टी हो, लगातार मार्केट नीचे गिरता गिरते आ रहा है। यहाँ पर एक आध बार सात से आठ कैंडल, ठीक है, सात से आठ कैंडल लगातार रेड होता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि पूरा का पूरा रेड रहेगा। यहाँ पर ग्रीन भी बन सकता है, फिर रेड बन सकता है, फिर ग्रीन, फिर रेड, फिर ग्रीन, तो ऐसे बनते बनते आएगा, लेकिन एक ट्रेंड लाइन यहाँ से आएगा, ठीक है, ट्रेंड लाइन जैसा आएगा और यहाँ से मार्केट क्या करेगा, सीधे नीचे आता रहेगा। तो देखो ये एक ट्रेंड लाइन होता है, यहाँ से ऐसे करके इसी के सहारे पर नीचे आ रहा है। और जैसे ही यहाँ पर ये कैंडल बनाया है Bullish Engulfing, ठीक है, इसके बाद यहाँ पर कंफर्मेशन नहीं मिला है और जैसे ही इस वाले कैंडल को ब्रेक किया है, ठीक है, यहाँ पर आपका ये क्या होगा, ये बाइंग पोजीशन हो जाएगा, ये आपका बाइंग हो जाएगा। दोस्तों आपको ट्रेड कब लेना है, आपको कंफर्मेशन मिलने के बाद में ही ट्रेड लेना है। और जैसे ही ट्रेड आपको ले लोगे, यहाँ पर कंफर्मेशन मिलेगा, आपके जैसे लाखों लोग हैं ट्रेडिंग करने वाले, वो लोग यहाँ पर तुरंत बाइंग करते हैं और यहाँ से मार्केट ऊपर निकल जाता है। तो इस तरह से अगर आप लोग ट्रेडिंग करोगे तो आपको 100 पॉइंट ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको क्या होता है, आप 10 पॉइंट पाते हो मार्केट में, तुरंत यहाँ से एग्जिट कर जाते हो, तो आपको यहाँ पर बड़ा प्रॉफिट इसीलिए नहीं होता है। अगर आपको बड़ा प्रॉफिट चाहिए तो आपको सेटअप के ऊपर काम करना होगा, ठीक है। आपको प्रॉपर नॉलेज लेना होगा कि कब मार्केट नीचे आता है और कब मार्केट ऊपर जाता है।
तो I hope दोस्तों आप लोगों को सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा कि bullish engulfing candlestick pattern कैसे काम करता है। दोस्तों अगर कैंडल स्टिक से रिलेटेड आपकी कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आता है तो यार अब बिना झिझके आप लोग कमेंट कर दिया करो, मैं आप लोग के हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूँ। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।